एक साथ नजर आये पूरू सीम असो गलोद और हनमान बेनवाल राजस्तान के पूरू मुखी मंतरी असो गलोद ने अपने बेटे वेबो गलोद के लिए जम कर चुनाव परचार किया इस कड़ी में उनने मंगलोवार को बीनवाल के बागोडा में चुनावी सबा की इस सबा में कुछ ऐसा देखने को मिला जिसकी किसी को उमीद भी नहीं होगी इस जन्द सबा में असो गलोद के साथ आरलप प्रमुग हनमान बेनवाल भी उनके साथ नजर आये हनमान बेनवाल एक समय असो गलोद सरकार के दुरूव विरोधी रहे हैं वह गलोद सरकार पर कई परकार के आरोब लगा चुके हैं इस लोगसबा चुनाव के लिए कॉंग्रेस ने अरलपी से गड़बंदन किया है इसी करण तो कॉंग्रेस ने नागोर सीट से हनवान बेनवाल का समर्तन किया है। असोगलोद ने भी हनवान बेनवाल के समर्तन में परचार किया। हनबान बेनिवाल ने असोग गलोत की योजनाओं की तारिप की उन्होंने कहा कि सरकार ने चरेंजीवी जेसी भेतरिन योजना राज्य में दी जिससे गरीब और आम लोगों को फाइदा मिला बारती जनता पार्टे की सरकार को जन विरुद्धी वाली सरकार बताया उन्होंने कहा कि आम जन को फाइदा पहुचाने वाली योजने बंद कर दी जा रही है जालोर शिरुवी संस्दी सीट पर कांग्रेस पटैश्वी वेबव गलोट की समर्तर में वोट की अपील की अनमान बेनिवाल ने कहा कि अगर वेबव गलोट को लोकशवा बेजते हो तो विकास के नए आयाम मिलेंगे उन्होंने कहा कि किसानों के हितों के लिए मिने अपना हित छोड़ कर सड़कों पर हमेशा उत्रा वहीं पूरु मुकेवंद्रे असो गलोट ने कहा कि ये चेतर खाफी पिचड़ा हुआ है पिछले 20 साल में बाजपानेताउने इसे उपेक से छोड़ दिया है अब हमें इसे 20 साल आगे बढ़ाना है जालोशिरोव की तरक्की कर इसे समर्द बनाना है उन्होंने कहा कि वेबोव गलोट ने अब ठान लिया है कि वह अपने मारवाड की जालोशिरोव के लोगों के सेवा करेगा और उनका जीवन खुशों से भर देगा वेबोव के इन परियासों में हम सभी को जनता को और जन परतिदियों को उनका सयोग करना होगा गलोट ने भाजबा पर निशाना सात्यों कहा कि पोलिंग से बिजेपी के नेता गबरा गये हैं इसलिए सभी को बदनाम कर रहे हैं विपक्स पर गुसा दिखा रहे हैं उन्होंने कहा कि चुनाओं में सभी से आश्रिवाद मांगना पड़ता है बिजेपी इसको भी खतम करना चाती है आज भाजबा कॉंग्रेज के खातों को बंद कर रही है दो मुक्यमंदरियों को जेल में डाल दिया है ED, CBI, JC संस्ताओं को दुर्पयों गोरा है व्यापारियों को दमका कर इलेक्ट्रोल बॉंड के नाम पर चंदा ले रही है बाजबा के इन कारियों के कारण आज लोक्तंतर खत्रे में आ गया है